तो आज रॉ के एपिसोड में रॉक ने जो ट्रेजेडी करी कोडी रोड्स के साथ, उसको बहुत सारे एक लार्ज WWE के फैन बेस का ये मानना है। आपका भी ये बताना कि ये WWE के one of the best Raw के एपिसोड्स में से आएगा जब एंडिंग की बात की जा रही है। स्पेशली इसको बोला जा रहा है कि पिछले 5-10 सालों में तो नो डाउट ये WWE की रॉ की सबसे बेस्ट एंडिंग है। क्या आप इस बात से इत्तेफाक रखते हो? वैसे एक रीजन तो है कि रॉक क्योंकि थे इसमें और वो एक ऐसी चीज में इन्वॉल्व है जहां पर वो फिजिकल हो रहे हैं, तो फिर वही एक इनफ रीजन दे देता है। आपको क्या लगता है कि ये बेस्ट रॉ के एपिसोड की एंडिंग है? चलो पिछले 10 सालों की अगर बात करें, और जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि आप कैसे सिर्फ 1 रुपए में ब्रांड न्यू आईफोन 15 जीत सकते हो, आपका मौका तो रहेगा, लेकिन गाजियाबाद से महनूर जीत गए। अभी आपके पास इस वीडियो में मौका है तो इस वीडियो को पूरा देखना। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में। आज की रॉ के बाद की बहुत बड़ी सारी इंटरेस्टिंग बातें आपको बताने के लिए, बहुत मस्त मस्त। सबसे पहले तो आज रॉ के एपिसोड में बैक स्टेज से जो हमको हिंट मिला, जब आर-ट्रुथ और मिस बात कर रहे थे, तो यहाँ पे पीछे ड्रू मैकेंटायर और पॉल हेमन हमको दिखाई दे रहे हैं। और बहुत सारी चीजें मैं ऐसी भी करता हूँ जो रॉ में भी मैं आपको बता सकता हूँ रिव्यू में, लेकिन रिव्यू में क्योंकि मैं रिव्यू की ही ज्यादा बात करना चाहता हूँ तो कई बार ऐसी चीजें मैं छोड़ देता हूँ ताकि उसको बाद में तो फिर बताना ही है, क्योंकि फिर वो भी आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो अब इससे ये चीज क्लियर है भाई, Drew McIntyre and Paul Heyman आपस में कुछ खिचड़ी पका रहे हैं। और ये इंटरेस्टिंग एंगल यहां से इसलिए भी है भाई क्योंकि ड्रू मैकेंटायर वही बंदा है जिसने पूरे साल भर रोना रोया क्लैश एट the castle के बाद कि भाई ये ब्लड लाइन की वजह से मेरा जो करियर है वो ऐसे ट्रैक से उतर गया, अगर ब्लड लाइन ना होती या फिर सोलो सिकोवा ना होता या ये ना होता वो ना होता, किसी ने इंटरप्ट ना किया होता तो फिर मैं आज WWE में चैंपियन होता। फिर से वो अलाइन हो रहे हैं उनके साथ, और इसका सबसे मेजर इंपैक्ट होगा रेसलमेनिया के मैच में जाके, क्योंकि ड्रू और सेथ का मैच है और सेथ वो बंदा है जो कि ब्लड लाइन के फटेले में अपनी टांग अड़ा के बैठा है, तो यहां से कुछ कनेक्शन बैठा सकते हैं। और ये विंस मैकमैहन का एरा मत समझना, ये ट्रिपल एच सारी चीजों को जब कंट्रोल करते हैं तो हर चीज का एक पर्पस होता है, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ आगे पता चलेगा वो क्या है, उसके बारे में ज्यादा कुछ बोल नहीं सकते। बस ये है कि हाँ कुछ दोस्ती यारी करके कुछ ऐसी डील बनाएंगे जिससे दोनों पार्टीज को बेनिफिट हो सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं कोडी रोड्स के भाई बहनों के रिएक्शन के बारे में। तो आज बहुत बुरी तरीके से रॉक ने मारा, सब कुछ पिछले वाले वीडियो में अच्छे से मैंने डिस्कस किया हुआ है, अच्छे से बताया हुआ है उसको हर एक चीज। तो इसके बाद डस्टिन रोड्स जो कि कोडी रोड्स के बड़े भाई हैं, उन्होंने सीधा तो लिख दिया you son of a bitch, यानी रॉक को वो बोल रहे हैं भाई तूने जो हरकत की है वो मतलब गाली बक दी सीधा, और क्या ही बोलूं क्या एक्सप्लेन करूं। कोडी रोड्स की सिस्टर का रिएक्शन भी है जो मैंने आपको पहले भी दिखाया हुआ है कि वो रिएक्ट करती है, तो उन्होंने यहाँ पे लिखा कि the Rhodes are the blood and bones of American professional wrestling, Rock just made his worst mistake. तो इससे वो बता रही है कि भाई कोडी रोड्स के साथ जो तूने किया है ना, ये तेरी सबसे बुरी मिस्टेक है। एंड ऑब्वियसली ये चीजें और ज्यादा फ्यूल करती हैं स्टोरी लाइन की जब बात होती है, क्योंकि अब ये चीज बहुत ज्यादा पर्सनल लग रही है। जैसे रॉक ने भी बोल दिया था कोडी रोड्स को कि भाई तू तो एक मिस्टेक है, और आज तो उन्होंने पूरा कोडी रोड्स को मतलब आज तो क्या ही बोले हैं वो, अच्छे से मैंने रॉ की रिव्यू वीडियो में डिस्कस किया तो आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा वहां से। तो ये रिएक्शन है। आप देखते हैं कोडी रोड्स का जो जवाबी हमला है वो कैसा होता है, लेकिन क्या उस जवाबी हमले के लिए वो तैयार भी हैं, उसके बारे में भी थोड़ी देर में बात करेंगे। चलो बात करते हैं कैसे ब्रांड न्यू आईफोन 15 आप जीत सकते हो 1 रुपए में। 27 मार्च यानी कि कल टाटा आईपीएल का मैच होने वाला है हैदराबाद और मुंबई के बीच में। तो इस मैच से पहले डिस्क्रिप्शन जाके My11Circle को डाउनलोड करो। इसके बाद आईफोन जीतने के लिए आपको गिव अवे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है जिसकी एंट्री फीस सिर्फ 1 रुपए है। उसके बाद आपको टीम बनानी, लेकिन ये बात ध्यान रखना कि ये चीज आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहां से जाके करना, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हो पाओगे। टाटा आईपीएल के हर एक मैच में मेगा कॉन्टेस्ट में फर्स्ट प्राइज में मिनिमम शुरुआत ही 1 करोड़ रुपए से, तो सोचो यहाँ पर और कितने बड़े सरप्राइज होने वाले हैं। कूपन कोड अगर आप रेसल यूज करोगे तो आपको आपके डिपॉजिट पर 20% एक्स्ट्रा कैश भी मिल जाएगा। मैंने तो अपनी टीम बना ली है, तो आप भी डिस्क्रिप्शन जाके My11Circle को डाउनलोड करो और अभी अपनी टीम बनाओ। बट आज की मंडे नाइट रॉ से आपको मैं चीज बता देता हूँ कि 15,000 से ज्यादा टिकट्स जो हैं WWE ने सेल करी थी और 15,000 से ज्यादा लोग रॉ को देखने आए थे। और WWE के पिछले 5 सालों में WWE का अभी तक का रिकॉर्ड, मतलब अभी तक का मतलब पिछले 5 सालों में WWE की हाईएस्ट अटेंडेंस आई है मंडे नाइट रॉ की। और कितना WWE ने सही मौका पिक किया ना, CM Punk भी थे और रॉक भी वहां पर आ गए। और हाँ, Asli Akhada के ऊपर हमने पूरा डेडिकेटेड एपिसोड निकाल दिया भाई। एक कुछ ऐसे हिंट्स हैं जो कि WWE ने मंडे नाइट रॉ से दिए, आप पॉडकास्ट सुनोगे तो आपको जाके पता चलेंगे। 20 मिनट का पूरा एपिसोड है और CM Punk का रोल क्या होगा एग्जैक्टली, वो करने क्या वाले हैं, एंड रॉक की ये जो आज हुआ सबके बारे में और अच्छे से 20 मिनट का पूरा एपिसोड है, जाके सुनोगे मजा आ जाएगा। लेकिन आपको उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोडी रोड्स और रॉक की ये जो ब्रॉल चल रही थी, ब्रॉल बोले इसको, वन साइडेड ब्रॉल जो बोलेंगे, यहाँ पे अगर आप पीछे देखो तो जो प्रोडक्शन ट्रक है, जो उसके ट्रेलर है, उसके ऊपर स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन और जॉन सीना बने हुए हैं। तो क्या ये WWE ने पर्पसली करें या फिर जस्ट वहां पर ट्रक खड़े हुए थे WWE के? अब इसके ऊपर बहुत सारी स्पेकुलेशन आ गई है, क्योंकि ये मैंने आपको कुछ दिन पहले रिपोर्ट बताई थी, अगर आप चैनल पर एक्टिव चैटर हो कि शायद इन दोनों के इन्वॉल्वमेंट हो सकते है, तो WWE यहाँ से उसको बताने की कोशिश कर रही है। और क्या ऐसा बता के WWE ये बताना चाह रही है कि ब्लड लाइन के मैटर में ही ये दोनों सुपरस्टार आने वाले हैं, क्योंकि स्टोन कोल्ड की तो आपको पता ही है कितनी रिच हिस्ट्री है रॉक के साथ, और जॉन सीना और रॉक के बारे में भी आपको पता ही है अच्छे से, इन्होंने भी काफी एक लंबे पीरियड के लिए फ्यूड करी। इसको थोड़ा से लेटेस्ट एरा के अंदर हम काउंट कर सकते हैं, ये स्टोन कोल्ड और रॉक वाला थोड़ा पुराना टाइम था, तो क्या पता WWE ये प्लान कर रही है। अगेन Asli Akhada के ऊपर हमने इसके बारे में और डिटेल में डिस्कशन करी है। बाकी ट्रिपल एच के तरीके जो है ना बताने की चीजों को, ऐसी छोटी मोटी चीजों को डाल डाल के, वो बड़े मस्त लगते हैं, क्योंकि जब वो स्टोरी लाइन में आगे दिखते हैं तो कनेक्शन बैठाने में फिर बहुत मजा आता है। रोमन रेंस की बायोग्राफी आने वाली है WWE legends के ऊपर, और यहाँ पे इस चीज के बारे में हमको पता चला कि एक्नॉलेज मी वाली जो चीज है वो आई कहाँ से। वैसे तो शायद मैं इसको एक शॉर्ट के अंदर बताता, शॉर्ट्स भी काफी कंसिस्टेंट आ रहे हैं चैनल पे, तो आप जाके देख सकते हो। तो इसमें ये जो फ्रेज है वो ऐसे नहीं आया था कि ये बनाया गया, पॉल हेमन ने कहा कि ये नेचुरली आया, कोई हमने कभी हम जैसे चल नहीं पड़ती कि हमको एक्नॉलेज मी वाला बनाना है कुछ कैच फ्रेज। और साथ में रोमन रेंस यहाँ पर ये भी बोलते हुए सुनाई दे रहे हैं कि मुझे प्रेस करने का टाइम, मेरी तारीफें करने का टाइम अभी ही है, क्योंकि बाद में जाके जब मैं होऊंगा नहीं तो फिर वो चीज़ करने का शायद फायदा रहेगा नहीं उतना। तो ये बायोग्राफी में बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ ऐसा लग रहा है हमको पता चलेंगी, और मुझे पता चलेंगी तो आपके साथ में मैं शेयर कर दूँ। आज मंडे नाइट रॉ के अपने प्रोमो में CM Punk ने रॉक को मेंशन किया था, तो क्या इन दोनों के बीच भी फ्यूड होने वाली है? इसकी क्लैरिटी हमको रॉ खत्म होने के बाद जो इंटरव्यू हुआ बैक स्टेज CM Punk का, वहां से पता चल गई। उन्होंने सिंपली बोला कि इस बिजनेस के अंदर हर जो बंदा है, मैं उसके साथ मेरे जो रास्ते हैं, मेरे जो पाथ है वो क्रॉस होने ही वाले हैं। तो इससे ये चीज़ उन्होंने बिल्कुल ऑब्वियस कर दिया कि जब उनको मौका मिलेगा रॉक के सामने आने का तो कदम अपने पीछे भी बिल्कुल नहीं हटाने वाले। और अगर हम इसके ऊपर थोड़ी सी नज़र दौड़ाएं तो इस तरीके से उसको कुछ देखा जा सकता है कि अगर रॉक का शेड्यूल है लगभग एक साल के आसपास तो WWE के साथ ही है, तो फिर मुझे लगता नहीं है कि यहाँ पे कोई ऐसा मौका है कि WWE इनको अलग रखेगी। भाई फिर दोनों को साथ में लेके आओ, क्योंकि ये दोनों बहुत ज़्यादा जो वैल्यू है वो प्रोडक्ट में ऐड कर सकते हैं और नई तरीके के एक्साइटमेंट और सारे पुराने फैंस को भी ट्यून इन करने का एक बहुत बड़ा रीज़न ही दे सकते हैं। तो अभी से हाइप तो कर दिया इन्होंने, बट अभी तो खैर थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी तो CM Punk वैसे रिकवरी से ही गुजर रहे हैं, रिकवरी कर रहे हैं, जब ठीक हो जाएंगे उसके बाद की ये बात है। कोडी रोड्स की क्या सिचुएशन है, क्या अपडेट है, तो कोडी रोड्स का भूत ही उतार दिया पूरा रॉक ने। अब WWE ने क्या उनकी मेडिकल कोई कंडीशन दी है, आप लोग पूछ रहे हो, तो भाई फिलहाल के लिए तो मैं बताता हूँ ऐसा कुछ उनके बारे में अपडेट नहीं है, लेकिन बहुत सिंपल सी चीज़ है भाई, WWE ने जो भी पूरा एंगल दिखाया बैक स्टेज से, अगर आप यहाँ से आने वाले एक मिनट स्किप कर सकते हो अगर आपको थोड़ा सा भी ऐसा लगता है कि भाई इससे मैं डिसइंटरेस्टेड हो जाऊंगा कि भाई मुझे तो बिल्कुल रियल तरीके से फील लेना है, लेकिन अगर आप थोड़े हार्डकोर वाले फैन हो तो फिर शायद आपको इस चीज़ से फर्क नहीं पड़ेगा। तो मतलब ये भी नहीं कहना चाहिए हार्डकोर वाले, शायद पड़ जाता है कभी कभी किसी को यार ये नहीं बताना चाहिए था, स्टोरी में मजा नहीं आ रहा, तो आप अभी से एक मिनट स्किप कर सकते हो। तो ये आपको बताता हूँ कि WWE ने पूरा प्रोटेक्ट करके वो एंगल किया था, ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोडी रोड्स को वहाँ से कोई प्रॉब्लम हो रही है या फिर मतलब है ना उनको सच में हो गया। अगर थोड़ा सा डिटेल में जाना चाहें, मेरा मन तो नहीं कर रहा सही में जाने का, क्योंकि फिर हो सकता है बहुत सारे लोगों की फील मर जाए, लेकिन स्पॉइलर वाली वार्निंग मैंने पहले ही दे दी है भाई कि अगर आप उस चीज़ को ध्यान से देखोगे तो एक टाइम ऐसा था जब कोडी रोड्स साइड में पड़े हुए थे और रॉक जो है सीधा कैमरा में जाके बात करे, तो एग्जैक्टली वो मोमेंट था जहां पे WWE वो जो ब्लड वाला स्पॉट है उसको कर पाए। और आप लोग अब समझदार हुए कि वो स्पॉट फिर किस तरीके से होता है। अब इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा, हो सकता है फिर यहाँ से कुछ गड़बड़ सा मतलब इंटरेस्ट सा घट जाए, कई बार हो जाता है, मेरे साथ तो नहीं होता भाई, लेकिन हो जाता है फिर भी। तो मैं चाहता हूँ कि आप उतने ही मजे से देखो चीज़ों को। तो मेडिकल अपडेट फिर यही रहेगी उनके बारे में कि भैया चलो मार दिया रॉक ने, लेकिन WWE इसको सेल जरूर करेगी, ऐसा हो सकता है, क्योंकि इतनी तगड़ी मार लगाई है। तो या तो कोडी रोड्स को दो तरीके से दिखाएंगे कि भैया टूटा फूटा भी आ गया कोडी रोड्स, या फिर इस तरीके से दिखा सकते हैं कि भाई मतलब रॉक ने इतनी बुरी तरीके से बजाया कि कोडी रोड्स की उठने की हालत नहीं। आज पता नहीं मेरा चश्मा नीचे इतना क्यों आ रहा है। आज की next and final story Rock के बारे में है और क्या रॉक को एक बहुत तगड़ी वाली पनिशमेंट मिलने वाली है। तो एक देखो बहुत सिंपल सा एंगल है, आपको याद होगा जब प्रेस इवेंट हुआ था रॉक ने अपनी दादागिरी दिखाई थी, तो उसके बाद ट्रिपल एच ने आके ये बोला था कि मैं बॉस हूँ, सारी चीजें मेरे से होके जाती हैं। तो अगर ट्रिपल एच अपनी उन बातों की वो बातें ट्रिपल एच की सही है तो सारा ये नज़ारा ट्रिपल एच देख रहे हैं और सबसे इंपॉर्टेंट बंदे के ऊपर इतनी बुरी तरीके से अटैक किया रॉक ने, जिसका मतलब कि WWE authority को तो सबसे पहले बात खलने वाली है। हालांकि रॉक भी अथॉरिटी में आते हैं, लेकिन क्योंकि वो उनके दुश्मन है तो उनके लिए पहले प्रायोरिटी है कोडी रोड्स को मारना। तो शायद यहां से ये परफेक्ट मौका आ रहा है WWE के पास इस स्टोरी के अंदर ये अथॉरिटी फिगर, बॉस और ट्रिपल एच वाले एंगल को डालने का। अगर कभी WWE ने इसको प्लान किया भी है और अगर इस तरीके से चीजें चल रही हैं तो फिर शायद ट्रिपल एच या फिर उनके पावर का इंट्रोडक्शन भी आप देख सकते हो स्टोरी लाइन के अंदर। हालांकि टाइम वैसे कम रह गया है, लेकिन अगर कोडी रोड्स की इतनी मार बजी है और ट्रिपल एच भी सारी चीजों को देख रहे हैं तो यहाँ से एक जो बहुत ऑब्वियस एंगल बनता है वो है ट्रिपल एच आके एक सबक सिखाएं the rock को, और यहाँ से the rock और ट्रिपल एच के बीच भी टेंशन हैं वो आपको बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है। बाकी आप लोग डिस्क्रिप्शन जाके My11Circle को डाउनलोड कर सकते हो। ब्रांड न्यू आईफोन के लिए कूपन कोड यूज करना 20% एक्स्ट्रा रियल कैश के लिए, तो आपके पास 1 करोड़ रुपए जीतने का मौका भी है। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो इसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।